राम राम जी सारिया ने। आज की वीडियो में पहलवानों की डाइट के बारे में बताएंगे कि पहलवान ऐसा क्या खाते हैं कि उनकी परफॉर्मेंस इतनी जल्दी डे बाय डे इंप्रूव हो जाती है और अच्छा शरीर बन जाता है। भारत के top international, national wrestler workout और जोरों के बीच में ऐसा क्या खाते हैं, सारा इस वीडियो में आपको बता दिया जाएगा। Kushti पहलवानी में डाइट का अहम रोल होता है। बिना अच्छी डाइट के चाहे आप कितनी भी अच्छी मेहनत कर लो, परफॉर्मेंस इंप्रूव या अच्छा शरीर नहीं बना सकते। आप सबके बहुत कमेंट और मैसेज आते हैं कि पहलवान बढ़िया मेहनत करा हा, जोर भी करा हा, फिर भी शरीर नहीं बन पा रहा, तैयारी नहीं आ पा रही है, जोर बढ़िया इंप्रूव नहीं हो पा रही है, गात नहीं फूल रहा है, अच्छी डाइट भी लेने लग रहा फिर भी इंप्रूवमेंट नहीं आ रही है, फिर कमी कहाँ रह रही है। इसमें जो मैं मेन फैक्टर मानता हूँ और बड़े बड़े पहलवानों की दिनचर्या से भी ऑब्जर्व करता हूँ, वो ये है कि वर्कआउट के दौरान और जोरों के बीच में और तुरंत बाद में अच्छी डाइट, मतलब कि एक अच्छी ड्रिंक लेना सबसे जरूरी है। बहुत से लोग यही गलती करते हैं जिसके कारण परफॉर्मेंस इंप्रूव नहीं हो पाती है। अखाड़ों में पहलवान जब सुबह अपना वर्कआउट करते हैं ना, तब अपनी डाइट को साथ में लेकर चलते हैं। अखाड़ों में यह देखने वाला नजारा होता है जब किसी का भाई, किसी के पिताजी, किसी के मामा, दादा, ताऊ अपने अपने पहलवानों को खाने पिलाने की चीजें देते हैं, जो वे उनके लिए मेहनत के बीच में पिलाने के लिए स्पेशल बनाकर लाते हैं। कुछ पहलवान अपनी ड्रिंक और डाइट खुद लाते हैं, क्योंकि मेहनत इतनी कड़ी होती है कि पहलवानी में साथ के साथ रिकवरी होना बहुत जरूरी है, ताकि शरीर सप्ताह भर मेहनत करने के लिए तैयार रहे। बीच में पीने का या बाद में पीने का कुछ लोगे ही नहीं तो दो या तीन दिन ही मेहनत कर पाओगे, तीसरे दिन रेस्ट ही ले लोगे, देह टूट कर पड़ जाएगी। दो तीन दिन का रेस्ट लेते के साथ हफ्ते भर की मेहनत बेकार, कोई फायदा नहीं आपकी मेहनत करने का। फिर कुछ main main mid workout drink जो हर राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय पहलवान इस्तेमाल करते हैं वे इस प्रकार है। मेहनत के बीच में पीने के लिए मुनक्का का पानी सबसे बेस्ट है। इसे बनाने की वीडियो हमने अपने चैनल पे पहले से अपलोड कर रखी है, आप उसे देख सकते हैं। अध बिलोई दही पी सकते हैं वर्कआउट के बीच में, थोड़ी थोड़ी करके पिए। कुछ पहलवान जोरों के बीच में नूनी घी भी खाते हैं। नूनी घी भाई मक्खन कहते हैं जिसे, थोड़ा थोड़ा खाते रहो, ज्यादा ही मत खाओ। इस तक ये है आपके जो गले में है ना वह मतलब चिकनाहट रहेगी, शरीर में तरावट बनी रहेगी, खुश्की नहीं बनेगी।
नारियल का पानी, मिक्स फ्रूट जूस, मौसमी का जूस मेहनत के बीच में ले सकते हैं। एक बड़ी चम्मच ग्लूकोज में इलेक्ट्रॉल का पाउच डालकर पानी में मिक्स करके ले जाए। मेहनत के दौरान थोड़ा थोड़ा पीते रहे, थकावट नहीं होगी, गला नहीं सूखेगा। कुछ पहलवान ग्लूकोज की जगह बी सी सी ए भी यूज करते हैं। वर्कआउट या जोरों के दौरान दूध पीना अवॉइड करे, कोई भी हैवी डाइट ना ले अगर अच्छे ढंग से मेहनत करनी है तो, ना तो भाई और मेल का जी होया रहेगा, मेहनत करी नहीं जाएगी। ये सारी चीजें एक दिन पीनी जरूरी नहीं है, आप कदे कोई सी पी लो, कदे कोई सी पी लो, मौसम के अनुसार पी लो। और जैसे ही जोर करके निकलो ना, कोई सी एक drink P low, मुनका पी ली, जैसे मुनका पीने के बाद अपनी डंड मारने लग गए आप और मेहनत करने लग गए, उस बीच में आप अपने इलेक्ट्रॉल घोल लो ग्लूकोज में, वो पीते रहो थोड़ा थोड़ा। तो भाई मौसम के अनुसार देख लो कोई सी ड्रिंक आपने कौन सी पीनी है, ठीक है। मेहनत खत्म हो जाने के बाद बारी आती है पोस्ट वर्कआउट ड्रिंक की। मेहनत खत्म होने के एक घंटे के अंदर ही पोस्ट वर्कआउट ड्रिंक ले लेनी चाहिए। पहलवानों की फेवरेट पोस्ट वर्कआउट ड्रिंक तो आप सब जानते ही हैं, बादाम रगड़ा, जो कि सबसे बेस्ट ड्रिंक मानी जाती है रिकवरी और अच्छी सेहत बनाने के लिए। इसकी वीडियो तो मैंने चैनल पे बहुत पहले बना दी थी, आप जाकर देख सको हो। या वीडियो थी, या मेरी सबसे बढ़िया चाली थी, उसके बाद ही मैं ये सारी वीडियो बनाने लग गया था। कभी कभी ठंडे दिनों में या शाम के टाइम गर्म दूध में घी और हल्दी डालकर ले सकते हैं। कुछ पहलवान सर्दियों में दूध में खोए की बर्फी डालकर पीते हैं। कई बार ऐसा होता है कि आप कहीं बाहर जा रहे होते हैं, बादाम नहीं बना पाते हो, तो आप वहां पे जूस, शेक या फिर प्रोटीन ड्रिंक यूज कर सकते हैं। बहुत पहलवान यूज करते हैं प्रोटीन ड्रिंक। अगर आपके पास बादाम और दूध अवेलेबल है तो फिर प्रोटीन ड्रिंक के बिना भी काम चल सकता है। मेन पॉइंट यो है पहलवानों के लिए कि रिकवरी के लिए जो ड्रिंक अच्छे वाली अवेलेबल हो ले लो वो भाई, मतलब सूखे हाड़ मत तड़वाओ। जो चीज आपको जिस टाइम अवेलेबल हो अच्छे वाली इन ड्रिंक्स में से, वो आप अपनी यूज कर लो। पोस्ट वर्कआउट स्नैक्स में अंकुरित दालें, सोयाबीन, अंजीर ले सकते हैं। बाकी और चीजें पोस्ट वर्कआउट ड्रिंक के बाद आप ब्रेकफास्ट में ऐड कर सकते हैं। जो लोग पहलवानी के बारे में कम जानते हैं उनको जानकर हैरानी होगी कि पहलवानी में प्रॉपर शेड्यूल होता है डाइट का। अगर आप पहलवानी को एक प्रोफेशन के तौर पे करते हैं तो चैनल के माध्यम से पहलवानों की अनसुनी बातें, राज, डाइट, वर्कआउट आप सबको यही तो बतानी है। कुश्ती बहुत ही शानदार और जानदार खेल है। आप सब मिलकर अपने इस खेल को बढ़ावा देने में हमारी मदद करें। वीडियोज को ज्यादा से ज्यादा शेयर किया करें।
जो भाई चैनल पर नया है, जाते जाते चैनल सब्सक्राइब कर देना ताकि आप तक वीडियोज की नोटिफिकेशन पहुंचती रहे और हम सब मिलकर कुश्ती को ऐसे ही प्रमोट करते रहे। जय राम जी की। भोले बाबा जी सा किसे में दम नहीं से, देसी किसे ते कम नहीं से।